हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? Gangakitchenrecipe में आपका swagat hai. आज हम बनाएंगे आसान तरीके से और महंगी मिलने वाली मार्केट वाली मिठाई। आज हम एकदम आसान और कम खर्च में तैयार करेंगे। तो ये मैंने दो तरह के biscuit लिए हैं, एक क्रीम वाला लिया है और एक जो फीका biscuit आता है ना चाय वाला, वो लिया है। और दोनों के ही पीस बराबर रखे हुए हैं। ये भी बीस पीस है और ये भी बीस ही पीस लिए हैं मैंने। आप कोई भी कंपनी के biscuit ले सकते हैं। अभी मैं इसके जो बीच में क्रीम लगी हुई है उसको निकाल लूँगी। और हम बिल्कुल भी मीठे का इसमें यूज़ नहीं करेंगे, चीनी का कोई इस्तेमाल नहीं करेंगे हम। जो इसकी ये क्रीम है इसी से ही हम इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। तो ये मैं निकाल कर अलग कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने इसकी सभी क्रीम को अलग कर लिया है और ये biscuit को मैं अलग कर दूँगी और क्रीम को अलग रख दूँगी। अब biscuit को हम क्या करेंगे कि इसमें एक जार में डालकर और इनको हम पीस कर ले लेंगे। तो इनको बिल्कुल पाउडर बना लेंगे, महीन पाउडर बनाना है। अगर आपका दरदरा रह जाता है तो छलनी में से छान लीजिएगा। तो या जब हम इसका डो बनाएंगे ना तो उसमें फिर आपको ये थोड़ा अगर दरदरा रह जाएगा तो बीच में थोड़ा परेशान करेगा। तो ये मैंने बिल्कुल महीन पाउडर बनाकर ले लिया है और इसको एक कटोरी में अलग कर दूंगी। अभी मैं दूसरे biscuit का भी महीन पाउडर बनाकर ले लेती हूँ। फेस्टिवल सीज़न चल रहा है और मार्केट में खोवा जो है नकली भी आ जाता है कई बार, तो इससे बचने के लिए हम आसान तरीके से घर में मिठाई बनाकर तैयार करेंगे, वो भी कम सामान में। तो आप देख सकते हैं मैंने इस दूसरे biscuit का भी पाउडर बनाकर ले लिया है। अब हम इसे एक बाउल में डाल लेंगे और इसका एक डो बनाएंगे। जैसे आटे का बनाते हैं ना, उसी तरह हमें इसका डो तैयार करना है। लेकिन मैं इसमें कोई चीनी पाउडर वगैरह कुछ भी नहीं डालूंगी, बस थोड़े से दूध में मैं इसको तैयार करूंगी। दूध मैंने ये एक बड़ा गिलास होता है ना, उससे छोटा गिलास जो होता है, तो बड़े गिलास का ही मान लो कि मैंने आधा गिलास दूध लिया है। और थोड़ा-थोड़ा करके ही इसको हम डो की शेप में लाएंगे। ज़्यादा एकदम डालेंगे तो गीला हो जाएगा, क्योंकि हम इसमें दूध पाउडर या कोई नारियल पाउडर यूज़ नहीं कर रहे हैं। और मैं इसमें चिकनाई भी नहीं करूँगी, क्योंकि ये जो क्रीम वाले biscuit होते हैं ना, इनमें पहले से ही चिकनाई होती है। तो ये काफ़ी चिकना है पहले से ही, तो इसमें मुझे कोई चिकनाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। ये हमारा अच्छे से सॉफ्ट सा डो बन गया है। अब दूसरा डो बना लेते हैं। अब वो मैं दूसरे वाले पाउडर को भी डालूँगी और सेम इसी तरह से ही मैं इसको भी तैयार करूँगी। थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसका भी हम एक आटे जैसा डो बना लेंगे। तो ये मिठाई हम बिना गैस जलाए हुए बना रहे हैं, तो गैस की तरफ हम बिल्कुल नहीं जाएंगे। आराम से बनाइए, रूम में बैठ के पंखे के नीचे आराम से इस मिठाई को बनाइए, कोई परेशानी नहीं होगी आपको।
और 10 मिनट में आपकी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा चिपचिपा डो बना है। अब मैं इसमें थोड़ा सा घी लगा लूँगी। घी लगाने से इसमें खुशबू भी अच्छी सी आ जाएगी और ये हाथ के भी नहीं चिपकेगा, बहुत स्मूथ सा डो बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से डो बन गया है ये भी। तो इसको भी हम साइड में रख देते हैं और इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। ये मिठाई बनाना बहुत ही आसान है। दो तरह की मिठाई मैं बना रही हूँ। तो अब अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और अगर आप मेरे वीडियो पे पहले से ही व्यूवर्स हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो अब मैं क्या करूँगी कि जो हमने क्रीम ली थी वो क्रीम डाल लेंगे और साथ में मैं एक कटोरी भर के मिल्क पाउडर ले रही हूँ और एक ही कटोरी सेम वही कटोरी भर के मैंने लिया है कोकोनट पाउडर। अब इसमें मैं वनीला एसेंस डाल रही हूँ खुशबू के लिए कि उसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा और मेरा जो दूध बचा हुआ है उसी से ही मैं इसको गूंद लूँगी। जैसे पहले हमने डो बनाया ना, उससे थोड़ा सख्त डो बनाना है हमें ये। तो अभी इसको अच्छे से पहले हम मिक्स कर देते हैं। अभी आप देख सकते हो क्रीम और मिल्क पाउडर, नारियल पाउडर सब मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें थोड़ी मेरे पास चेरी रखी है, मैं चेरी डाल रही हूँ। आप चाहे तो ये जो चोको चिप्स वगैरह आते हैं वो भी डाल सकते हैं, वरना ड्राई फ्रूट्स की कतरन भी इसमें हम डाल सकते हैं। दोनों ही मिठाई हमारी बिना मीठे की बनेगी। इसमें हम कोई चीनी या गुड़ किसी चीज़ का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। केवल biscuit के ही, दो biscuit के packet से ही हम इसे बना रहे हैं। तो आप देख लीजिए मैंने उससे ज़्यादा सख्त डो बनाकर तैयार कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें से थोड़ा सा डो अलग कर लेंगे फिलिंग के लिए और बाकी को हम दूसरी मिठाई के लिए उठा कर रख देते हैं, बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो ये मैं इसको हाथ से इसको सिलेंडर वाली शेप कर लूँगी। देखिए, आप देख सकते हैं मैंने इसको लंबाई में ले लिया है और एक थोड़ा पतला कर लेंगे हम इसे ताकि हमें अंदर उसके जो हम अंदर फिलिंग डालेंगे तो आसानी हो, फटे नहीं। तो अभी मैं जो हमारा चॉकलेट वाला डो था उसको एक पन्नी पे रखूँगी। इसमें मैं कोई किसी तरह का तेल या घी यूज़ नहीं कर रही हूँ, इसकी ही चिकनाई से ये आराम से बन जाता है। तो इसको हम गोल शेप में नहीं बनाएंगे। अब पहले शुरुआत में तो हम इसे गोल शेप या किसी भी शेप में ले लेंगे, लेकिन हाथों से हम इसे शेप दे लेंगे। जिस तरह के अंडे की शेप होती है ना, उसी तरह के हमें इसे बनाना है। और अगर ये साइड से फटता है तो हाथों से इसे जॉइंट कर लीजिएगा, कोई परेशान होने की वो नहीं, नीड नहीं होती, क्योंकि ये बहुत आसानी से बन जाता है। अब मैं दूसरा डो भी तैयार कर लूँगी, उसको अलग रख देंगे हम। अब इसको भी हम उसी शेप का ही बना लेंगे और साइज़ में बराबर ही रखेंगे। जैसे पहला वाला साइज़ बनाया था ना, उसी तरह का ये साइज़ बनाना है। और दोनों ही उसी साइज़ के बनेंगे क्योंकि एक दूसरे के ऊपर हमें इसे रखना है।
तो आप देख सकते हो सेम उसी साइज़ का मैंने बना लिया है। अब साइडों से इसे थोड़ा सा दबा देंगे हम। अब इसको अलग कर देते हैं, पहले जो बनाया था उसको हम ले लेंगे। अब मैं चॉकलेट वाले को नीचे रखूँगी, येलो वालों को मैं ऊपर कर दूँगी। आप चाहे तो चॉकलेट वाले को ऊपर कर सकते हैं, येलो वाले को नीचे कर सकते हैं। अभी दोनों को अच्छे से हम दबाते हुए रख देंगे। वैसे तो ये बिल्कुल आप बहुत आसानी से दोनों चिपक जाते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हाथ से प्रेशर दे के इसे शेप दे लेंगे और हल्का सा इस पे बेलन चला देंगे ताकि दोनों अच्छे से ज्वाइंट हो जाए, खुले नहीं। अभी मैं क्या करूँगी, जो फीलिंग हमने बना के रखी थी वो इसके अंदर रख देंगे हम, रख के और हाथों से ये क्योंकि चिकना है बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं करेगा फोल्ड होने में। अगर फोल्ड होने में परेशान करता है तो आप पन्नी की हेल्प लीजिएगा, उसके साथ में इसको फोल्ड कर लीजिएगा। अब मैं हाथों से ही इसको फोल्ड कर लूँगी, बहुत आसानी से हो रहा है तो, लेकिन थोड़ा थिक हो गया है कि हमने दो लेयर ली है ना, उसकी वजह से ये थोड़ा सा हैवी हो गया है। तो आप ध्यान से इसको करिएगा ताकि इसके कहीं से खुला न रहे और इसे अच्छे से सील कर दीजिएगा चारों तरफ से, जहाँ से ज्वाइंट होता है ना उसको अच्छे से सील कर दीजिएगा पन्नी में डाल के। अब हम क्या करेंगे, एक फॉइल पेपर ले लेंगे और फॉइल पेपर में इसको डाल के 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे फ्रिज में। फ्रीज़र में मत रखिएगा वरना इसमें बर्फ़ जम जाएगी और आपको दिक्कत आएगी बाद में। तो अभी मैं इसको फ्रिज में रख रही हूँ 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए। तब तक हम अपनी दूसरी मिठाई की तैयारी कर लेते हैं। ये इतनी आसान मिठाई है कि इसे कोई भी बना सकता है, जो नए सीख रहे बच्चे होते हैं बिगनर्स वो भी बना सकते हैं। हमारे में ये मिठाई का डो सेट हो रहा है, जब फिर हम दूसरी मिठाई को ले लेते हैं तो उसके डो को अच्छे से हम दोबारा से थोड़ा दूध डाल के और सॉफ्ट कर लेंगे। केवल 10 मिनट में बन जाएगी और biscuit से ही हम तैयार कर रहे हैं, दूसरी चीज़ हम इसमें नहीं डाल रहे हैं। केवल फिलिंग के लिए हमने थोड़ा दूध पाउडर और नारियल पाउडर लिया है। अब ये वाली मिठाई का डो भी हमारा तैयार हो गया है, सॉफ्ट हो गया है। और जो आधा गिलास दूध लिया था उसमें से थोड़ा दूध हमारा बच गया है, बस इतना ही दूध हमारा लगा है। मैंने एक केक टिन ले लिया है और उसमें मैं बटर पेपर लगा लूँगी और इसको अच्छे से सेट कर लूँगी। आप प्लेट में भी इसको सेट कर सकते हैं घी लगाकर। तब मैं इसको फ्रिज में रख देती हूँ 10 से 15 मिनट के लिए और दूसरे डो को ले लेंगे हम, वो सेट हो चुका है। अब इसको फॉइल पेपर से हम बाहर निकाल लेंगे। अब ये पूरी तरह से सेट हो गया है, अब ये टूटेगा भी नहीं और कहीं से इसमें क्रैक भी नहीं आया है। आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है ये। अब इसको हम अलग कर लेंगे।
तो अब हम क्या करेंगे, थोड़े खसखस से ले लेंगे और इस पन्नी पे बिछा लेंगे और इस जो हमारा मिठाई का डो है उसको अच्छे से उससे कोट कर लेंगे। हाथों से चारों तरफ से अच्छे से लगा देंगे, उठा के साइडों में से भी सब तरफ से इसको चारों तरफ से लपेट देंगे खसखस से। आप चाहे तो इसकी जगह तिल का भी यूज कर सकते हो, वे भी बहुत अच्छे लगते हैं। या फिर आप इसे डेकोरेट करना चाहते हैं तो चांदी का वर्क भी आप इस पर लगा सकते हैं। तो अभी मैं इसके साइडों को कट करके ले लूँगी, दोनों साइड से काट लूँगी। आप तेज़ चाकू लीजिएगा, मेरा थोड़ा कम तेज़ है तो काटने में थोड़ा वो हो रहा है, एकदम से नहीं कट रहा है, प्रेशर देना पड़ रहा है। वैसे तो ये सॉफ्ट है, कट जाएगा, लेकिन साइज भी कट जाएगा, तो इसीलिए ध्यान से काटिएगा और तेज़ चाकू लेकर ही काटिएगा। मेरे पास जो था वही ले लिया है मैंने। अभी मैं इसके साइज़ को काट कर ले लूँगी। तो आप देख सकते हो अंदर से भी कितने अच्छे से दिखाई दे रहे, फीलिंग बहुत अच्छे से भरी गई है इसकी और बहुत टेस्टी भी बने हैं, देखने में भी अच्छे लग रहे हैं। सभी पीस को हम एक ही साइज़ के काट काट लेंगे। तो देख सकते हैं कुछ ही बिस्किट में कितने अच्छे से, कितनी शानदार मिठाई बनकर तैयार हुई है हमारी। देखने में भी अच्छी है और बिल्कुल हाइजेनिक तरीके से घर में ही हमने बनाकर तैयार कर ली है, बहुत ही कम सामान में और बिना गैस जलाए हुए आसान तरीके से हमने ये बनाई है। तो अच्छा, आप उठाकर इसे देख सकते हो, किसी भी तरफ से ये चिपचिपा भी नहीं रही है। ये मिठाई हमारी बनकर तैयार है। अब हम अपनी दूसरी मिठाई भी बना लेते हैं। अगर आपको ये मिठाई की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो तो फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कर सकते हैं। अभी हम दूसरी मिठाई बना लेते हैं, वो भी हमारे सेट हो गई है। इसे डिमोल्ड कर लेते हैं, बहुत आसानी से डिमोल्ड हो जाती है। अब इसकी जो हमने ऊपर पेपर लगाया हुआ है इसको भी हम निकाल लेंगे। अब हम इसको मिठाई के शेप में काट लेंगे। बहुत टेस्टी लगती है चेरी वाली मिठाई, आप बनाकर ज़रूर खाइएगा, एक बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है ये। और बिस्किट तो सभी के घरों में आते हैं। अब इसको हम बर्फ़ी के शेप में काट लेंगे। ये चॉकलेट जैसा टेस्ट टेक्सचर होता है इसका, बहुत अच्छी लगती है, जैसे ऐसे मुंह में घुल जाने वाली मिठाई है ये, ऐसे लगती है जैसे चॉकलेट खा रहे हैं। इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा बच्चों को। अब मैंने सभी पीस को काट कर ले लिया है। तो देख सकते हैं आप, बहुत आसान तरीके से मैंने दोनों मिठाई बना दी बिना गैस की तरफ गए हुए। एकदम आसान तरीके से हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।